आजपा के विधायक जिवेश मिस्रा ने इस मामले को तूल दिया है, कहीं न कहीं इसमें साजिस की भू आ रही है, जिवेश मिस्रा ने पेश किया मानो पाकिस्तान से कोई आतंकवादी आकर के वोट गिराया हो, इनका लब जहाद फेल हो गया, आब ये बुरका जहाद, रेक्ती जैसी भासा है, उनकी जबान में कोई मर्यादा नाम की चीज नहीं है, जाले की बंधोली में मधवनी लोकसवा चुनाओं के दौरान फरजी वोटिंग मामले में अबिस्यासत गर्मा गई है, बीते दिन अस्थानिये भाजपा विधायक जिवेश मिश्रा और असो मिश्रा के दवाव में पुलिस काम कर रही है, जो की कहीं से उचित नहीं है, इस पूरे बावाल के पीछे नजरे आलम ने जिवेश मिश्रा को मुख्य आरोपी ठाहडाते हुए जिला परशासन से उन पर कारवाई की मांग की है, देखिए जो दिवरा बंधोली की घटना ह में हैं, जिस तरीके से भाजपा के विधायक जिवेश मिश्रा ने इस मामले को तूल दिया है, कहीं न कहीं इसमें साजिस की भू आ रही है और दरभंगा परशासन पर दबाव बना करके एक विशेश समुदाय मुसलमानों को परिशान किया जा रहा है, ये शुरू से होते आया है कि वोटिंग में अगर कहीं कोई व्यक्ति गलत पकड़ा जाता है, तो इसको जो वोटिंग का समय होता है, खतम होने के बाद उसको थाना प्यार बंड भर के छोड़ देता है, लेकिन ये दिवरा बंधुली के मामला को इस तरीके से जिवेश मिश्रा ने पेश किया मानो पाकिस्तान से कोई आतंकवादी आकर के वोट गिराया हो, इनका लब जहाद फेल हो गया, अब ये बुरका जहाद वोट जहाद लेकर के नेता बनना चाह रहे हैं, और सर्मनाक बात यह है कि जो मदवनी लोग सभा से परत्यासी थे असोक यादव जी, उनकी भासा तो एक अशिक्षित व्यक्ति जैसी भासा है, उनकी जबान में कोई मर्यादा नाम की चीज नहीं है, मुझे लगता है कि वो जिस व्यक्ति के बेटा है, हुकुम देव नारैन यादव जी के, मुझे लगता है शर्मनाक है कि जो सक्स लगातार स्यासत में रहा हो, उसको अपनी भासा पे भी संयम नहीं है, और कुछ भी अनाप सनाप बोल दे रहे हैं, मुसल्मानों का जो वोट परतिशत है, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं, कि ये जो वोट जिहाद अलब जिहाद अबुरका जिहाद वाले नेता अनाप सनाप बग रहे हैं, एक साजिस के तेहत, सि भी मुसलिम वोटर्स हैं, उसके बुथ से 150 वोटर्स को हटा दिया गया है, उसका नाम काट दिया गया है, ताके इनका वोट परतिशत कम हो, डिवरा बंधवली की घटना, कोई वहां की जंता के द्वारा नहीं घटी, ये सीधा सीधी जिवेश मिश्रा के द्वारा घटी घटना है, ये बुथ पर की सधिकार से गया, इन्होंने महिलाओं के साथ दुर्वेवार कैसे किया, इन्होंने वहां के वोटर्स को कैसे रोका, हम तो दर्भंगा पर सासन से, कल हमारे जिला अध्यक्ष ने इस पर आवेदन दिया है, और पांच मांगे उसमें रखी गया, उसमें एक मांग है, कि मुख हारोपी है जिवेश मिश्रा, उस पर मुकदमा क्यों नहीं हुआ, किसकी अनुमती से वो बुथ पर गया, किसकी अनुमती से उन्होंने महिला से दुर्वेवार किया, किसकी अनुमती से उन्होंने वोट वादित किया, जब ये फेलियोर हो गय इनको हार का डर सताने लगा, ये हतास हो गए, तो इन्होंने एक मुसलमानों के गाउं को चिनहित किया, और वहाँ बुर्का जिहाद, वोट जिहाद जैसा नारा दे करके, अस्थानिय परसासन के दबाव बना करके, वहाँ के जिम्मेदारों पर फर्जी मुकदमा करवाया, और बच्चियों के पर भी फर्जी मुकदमा करवाया, हमने परसासन से मांग किया, दर्भंगा परसासन आमेशा से निस्पक्ष भूमिका में रही है, वो किसी के दबाव में नहीं आए, और सबसे पहले जिवेश मिस्रा पर मुकदमा करे, दूसरा जो धारा लगाया गया, उसमें संसोधन किया जाए, तीसरा की जो निर्दोस व्यक्ति का नाम डाला जया, उसे हाटाया जाए, बच्चियों ने अगर गलत वोट किया, या वो बुद्ध पे पकड़ी गई, तो उसका पी आर बंड पर के छोड़ा जाए, लेकिन एक जिवेश मिस्रा के दबाव में आगर के दर्भंगा की परसासन पूरे अमन के महाल को नहीं खराब कर सकती, इसलिए मैंने दर्भंगा डियाई जी बावुराम को आवेदन दे करके, एसेस्पी महादे, डिये महादे से ये मांग किया है, और ब्यार के मुझा नितीश कुमार जी से, कि सामने बगरीद का ब कामला है, एक भी मर्द गाउं में नहीं है, ये कौन सा आतंकवादी घटना है, कौन सा दंगा किया गया, जो इस तरह का अधारा लगा करके, सभी को छापे मारी की जा रहे है, सवाल ये भी है कि अभी तक जो है, राज़त की कोई नेता हो, कि नहीं की परतिक्रिया नहीं आ रहे है, जैसे अशोक यादब ने अपना पक्ष रखा, उस तरीके से राज़त के परतियासी जो मदूबनी से थे, अलिया अपनी बात अभी तक नहीं रखी है, जनता ये सोच रही है किसी भोट लेने के लिए से इस पर आपी क्या रहा है, नहीं नहीं देखे, राज़त परतियासी अली अश्रफ फात्मी साहब की बात कर रहे हैं, या जो भी महागडबंदन के नेता हैं, उन्होंने इस मामले को गंभिरता से लिया और परसासनिक भी इन लोगों ने इसमें पहल किया है और सरकार से भी बात चल रही है, इलक्षन कमिशन से भी बात चल रही है, लेकिन कहीं न कहीं इस पूरे मामले में जो दरभंगा परसासन है, अस्थानिये परसासन है, वो भाजपा के दबाव में आ करके इस तरह का मामला किया है, एक तरफ परसासन ठान अपराधियों ने अपराधियों को छोड़ाया जबके ऐसा कुछ भी नहीं है वो बच्चिया जो थाने पे एक बज़े से लगातार कस्टडी में थी पुलिस के उसको थाना परभारी नहीं कहा कि आप इसे ले जाए डॉक्टर का उप्चार कराए तो वहां से लोग ले करके वहां बच्चे जरूर शोर मचा रहा है लेकिन वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा है न थाना के किसी स्टाप को न महिला पुलिस करमी को बच्चों ने खुशी इसलिए मनाए कि उसे लगा के रहा हो गई इसलिए खुशी मनाए उसको भगा के नहीं लाया गया यह जिव सलता है और हारता हतास है